नमस्कार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वालत है दोस्वों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं शत्र और अठार अगस्त की आपकी राशी की महाराशी फल की बारे में शब्से पहली दोस्वों जिनका भी यश्मी बर्थिती है या फिर अनवर्सरी है आप शबी को मेरतरब से धेर शारी शुप कमनाए आप दिन दोगनी रात चौगनी तरके करें तो आई दोस्वों से के शाथ बात करते हैं यश्मी गरों की सिथी केश्यों की क्या क्या योग बनेंगे और इन्हें शबी का शुराब की राशी पर क्या होगा किन-किन चैज़ों को लेकर याश में आपको साव धनेना होगा और आकिर कौन-कौन शेकारी आपके लिए भागी शलूंगे याश में आपका लब-लाइब केशा रहेगा दोस्तों इन्हें दो दोनों में आपका पारिवरी जोन केशा रहेगा आरतिक जती और धन को लखे सतियान केसे वज़्दोंगे इन शबी की महता पूंचान काइड़ देंगे तो दोस्तों वीडियो को मिशना करें और शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें अंत में बहुत अच्छे उपाई है जिन्याप करके इंदनों को और भी ज़्यादा लाव विकारी बना पाएंगे उश्ची पहले दोस्तों यह आप चैनल पर नहीं है तो दोस्तों निवे दन है कि शुकल पाज के दसमे तिती रहेगी और जेंश्टा नाम का इस दिन अच्छत रहेगा दोस्तों दिन योग की बात करें तो बैद्धिती नामाक्षु व्योग रात्री के प्रात काल बारा बच कर तीन मड़त रहेगा उष्गुप्रांती बिश्ट कुम नाम का दुरलब श्योग इस दिन प्राण हो जाएंगे जो कि आपके कार चेत्र में आपको चार बड़े मुखे देने वाले हैं यह कें तो चार चेत्रों में आपको यह श्मी आमदनी देखनों को मिलेंगे परना तो दोस्टों इस दिन राहुकल के श्मी में आपको शावदान रहना होगा और यह श्मी होगा शाम के तीन बचकर 42 मिट से लेकर शाम के पांच बचकर 18 मिट तक इस गुपरां दोस्टों इस दिन चर्मा जो है प्रिश्चिक राश्य की प्रांद धनु राश्य में गोसर कर जाएंगे वह दोस्टों अगले दिन 18 अगस्त की बात करें तो दोस्टों बुदुवार का दिन होगा बगवान श्री गिनेश जी का दिन होगा और दोस्टों इस दिन शुकल पस की अगस्तिती प्रारम हो जाएंगे शाती मूल नाम के निशत्र के शाती इस दिन जो योग बन रहे हैं वो प्रिती नामा शुब योग है जे दोस्टों और यह है योग भी आपके लिए बहुत श्यादा महत्पुन की और इस दिन आउकल के श्रमे होगा दोपर के 12 बचकर 30 मिट लेकर दोपर के 2 बचकर 6 मिट तक और दोस्टों चनमा इस दिन धनु राशु में ही संचार करेंगे पूरे दिन भर तो आई दोस्टों बात करते हैं दोदनों की जोग गरहों की सती है विप्रित लिंगी व्यक्तियों से भी यश में आपकी वहट होंगी मित्रों दधा पिरिपात्रों के शाथ यश में मनरंजन पूर्ण परवास हो सकता है वहां सुख मिलेगा तो यश में नई वस्तुरों की खरिदारी या फिर उसे पहनने के आपसर प्राप्त होंगी मैं दोस्तों इन दिनों में आपकी नेगेटिविटी के लिए बात करें तो दोस्तों यह जो श में है यह जो दिन है आपके लिए आप काफी जो है अपनी जिन्दिकों को बदालना चाहेंगे ये कुछ समय जो हो आपके लिए ठोस कदम उठाने का शमय होगा दोस्तों यश्मय आप समस्याओं को नजन दाज बिलकुल न करें नहीं दोस्तों उनका आप हल यश्मय नहीं निकाल पाएंगे बलकि कोसिस करने से आप उनको यश्मय सुल्धा पाएंगे ये जो आपके लिए दिन है शमस्याओं से भी भरा रहेगा लेकिन दोस्तों यश्मय आपको जो है सही दिसा को पचान कर उसकी और आगे बढ़ना चाहिए दोस्तों इन दिनों में अकास्मिक बदलाओ या फिर घटनाओं से भरा भी दिन होगा यदि किसी प्रकार कर निरले लेने की आप यश्मय सोच रहे हैं तो दोस्तों उसके लिए यह जो समय है बहुत ही अच्छा समय होगा बहुत ही उचित समय होगा यस में आप महत्पूर नेरलेयों को बिल्कुल ले सकते हैं और उस पर यस में आप कारी भी कर सकते हैं दोस्तों आपको अपने कमफोर्ट जॉन से यस में बारूर निकलना पड़ सकता है शुरुआत में इससे जो है कुछ परिशानिया हो सकती है कि दोस्तों यह जो आपके लिये भर्श में बहुत याचा लाफ कारी श क्रिद होगा नए लोगों से मुलकात होने की य insightful है जीनके नई रिस्ता का भी आरम हो शकता है वह दूस्तों इन दिनों अगर आपकी करियर को लिकर बात करें तो दूस्तों इन दिनों में कारी छेत्र में नोकली मिलने की आशार हैं यदि आपके कारी छेत्र से यह भीन भी हो तो दूस्तों इसे जाने दों इसे सोच समझ कर विचार कर को कि बढ़ों की शला से निवेश करनाय श्रमी आपके लिए not होगा दोस्तों इन दिनों में बहुत इक संसाथनों में बूद्धि हो शकती है है वह तो इन दिनों में अगर आपकी लवलाइब को लोगर बात करें तो दूस्टों यश्रमे आपका प्रेम संबंद जो से भरा हुआ रहे गा और दूस्तों चीजों को मसाले दर बनने के लिए आप बहुत शारी जो है कलपनाओ का इस्तमार यश्रमे कर सकते हैं अपने शाथी के साथ आपका यश् रिशानियां आरे हिए उन्से आगे बढ़ जाने के लिए सम्गे समयदारी होगी है है हुआ दोस्तgoing दिनों में आपकी हैल्थ को लेकर बात करें तो ये जुष ये समय है आपके लिए हएल्थ के लिए बहु TWER रहे गा यदि आपके शेहत में पहले स्वास में कोई भी गडबडी थी यश्ट में तो सुदार होने की शमhवना है योग बन रहे हैं दोस्तों यश्ट में यदि किसी रोग से आप जूझ रहे हैं तो जल्दी उनसे आपको निजात मिलेगा दोस्तों इन दिनों में माता पिता का श्वास भी काफी हद तक बहतर रहेगा और आपके लिए यस में राहत की बात होगी क्योंकि दोस्तों आपके माता पिता की जो सहत है यस में सुधरती नजर आएंगी दोस्तों इन दिनों में आपका भागी शाली रंग रहेगा गुल्डन और भागी शाली अंक रहेगा साथ वह दोस्तों इन दिनों में आप अन्ने लोगों के साथ विचार मिनमाई करके अपने विचार परस्तूत करने का आपको यश्मे अफसर मिलेगा दोस्तों इन दिनों में आप ओफिस में कारी करने की जो है वहिवार रशना को त्यार करेंगे और आपके ये जो उच्च विचार हैं पता दिर क्यानों की पर्शन साख की पात्र बनेंगे वह दोस्तों यह जो समय है वैवारिक और नीजी जिवन इन दोनों छेत्रों में सभी कार्य स्रालता से पूरे होंगे और आपका यह जो दिन है आनन्द पुर्वक पूरा होगा दोस्तों ऐसा गिनेश जिका कहना है वह दोस्तों इन दिनों में अगर आपकी वित्तिति याने धन को लेकर बात करें तो दोस्तों यदि आप किसी भी सोफ्टेर पर काम करते हैं तो आपका बोस आपके जो है उत्कृष्ट कार्य परदशन के लिए आपकी तारिफें करेंगे आपके खास काम के लिए वह आपको खुष भी करेगा और आपसे खुष भी होगा दोस्तों यश्मिन नसीब में यूति पूर्ण चर्चाएं होंगी आपका दिमाग नहीं विचारों और ज्यान से लबरेज रहेगा आपकी बुद्धि मता नई वजटिल इसकीम की तालिम करने में मदद करेंगी वह दोस्तों इन दिनों में अगर आपकी पारिवनिक जीवन की बात करें तो प्रेमी की शाथ बौधिक मामलों पर चर्चा वो फिर गुप्तगू करके आप जो है शाम का या समिल लूप्त उठाएंगे यसा गिनेस जी कहते हैं दोस्तों आप लाल साडी पहन कर या फिर शुगंदीद इत्र लगा कर साती को लुभाने की यसमी कोशिश कर सकते हैं आप कुछ रोमांचा खेल खेल कर अपने प्रेम में उमंग लाशकते हैं दोस्तों इसा गिनेस जी का मानना है वह दोस्तों इन दुनों में आपकी अधा बढ़ाने का सबसे बढ़ियां तरीका है तो अधरियों में अपने लिये फच्री हैं अगरा आप कोई धंदा व्यपार just करें तो ऊसके लिए आ приготов में जरू करें दोस्तों इसके जरीए लोगो तक कि आपके जो है वहाइपार की जानकरें पहुँचेंगी अपना पर पहतर तरीके से चीजों को समालने में मदद करेगा आपका दिमाग है बढ़ा तेज येश्र में चलेगा इसके अलावा आप उर्जार से भरे होंगे जो कि दोस्तों इन दिनों में आपको कारे के दोरान और भी मदद करेगा वहें दोस्तों य Aurumun आपके जीवन साती को ओर से मिला कोई तोफाः आपके खिन्न मन को खुँच करने में काफी मदलगार शाबध होगा दोस्तों यस्तों मैं पक्चीयों को मिठा के लाएं इसे दोस्तों मोनदो कृरी या भिजनस में जो है सफलता मिलेगी दोस्तों ये अश्य में आपको कौन से उपाई को करना चाहिए दोस्तों यदि जोन में कोई नो कोई परिशानी बने हुए है और इसके कारण आप तनाव में रहते हैं तो दोस्तों एश्य में आपको एक तांबे की लोटे में जल से आधा भर कर उसमें लाल चंदन डाल लें और दोस्तों रात में सोते समे इस कलस को अपने शीराने पर रखें और शुबा बिना किसी से बोले या जल को तुलसी के पोधे में डाल दें दोस्तों ये उपाई आप लगादार करें दोस्तों इनसे आपकी शुवी परिशानिया जल्दी ही दूरी होंगी तो दोस्तों औ और एसे अधिक जनकारियों के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें शाथे बेल आइकन को भी पिरिश कर दें साथे वीडियो को अधिक सिद्ग लाइक करें शेयर करें धन्यवाद